भूतिया हवेली। गांव के किनारे एक पुरानी हवेली खड़ी थी, जिसे लोग भूतिया हवेली कहते थे। कई सालों से वहां कोई नहीं गया था। गांव वालों का कहना था कि हवेली में रात के समय अजीब अजीब आवाजें आती थी। एक रात वीरेंद्र नाम का युवक जो कि साहसिक था, हवेली में जाने का निश्चय कर लिया। उसने गांव वालों की चेतावनी अनसुनी कर दी और हवेली की ओर बढ़ गया। हवेली के दरवाजे की चिटकनी खिसकाकर उसने अंदर कदम रखा। हवेली के अंदर अंधेरा और सन्नाटा छाया हुआ था। वीरेंद्र ने अपनी टॉर्च जलाकर इधर-उधर देखा। अचानक एक पुराना पियानो अपने आप बजने लगा और हवेली की दीवारों पर अजीब तरह की छायाएं उभरने लगी। वीरेंद्र ने सोचा कि यह सब उसका भ्रम है और आगे बढ़ा। जैसे ही वह हवेली के एक कमरे में दाखिल हुआ, उसने देखा कि वहां एक पुराना बेड लगा हुआ था। अचानक बेड के नीचे से कुछ सरसराहट की आवाज आई। वीरेंद्र ने धीरे धीरे बेड को खिसकाया और देखा कि वहां एक पुरानी किताब पड़ी थी। उसने किताब को खोला और पढ़ना शुरू किया। किताब में लिखा था कि हवेली में एक परिवार रहता था, लेकिन एक दिन उनकी बेटी गायब हो गई और वे सब हवेली छोड़कर चले गए। कहा जाता है कि उनकी आत्मा हवेली में बसी हुई है और रात के समय वह हर किसी को अपनी कहानी सुनाना चाहती है। वीरेंद्र ने किताब बंद की और अचानक उसे एक ठंडी सांस महसूस हुई। कमरे में अंधेरा छा गया और वीरेंद्र ने देखा कि एक महिला की धुंधली आकृति उसके सामने खड़ी।